नमस्कार, जय हिंद। ऑल Exam Guide Guru का यूट्यूब चैनल आप सभी देख रहे हैं। मेरा नाम है सुजीत पांडे। दोस्तों, history के जो क्वेश्चन होते हैं, itihas ke prashn GK में सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। उसका रीज़न ये है कि itihas बहुत बड़ा है। प्राचीन Bharat ka itihas, मध्य Bharat ka itihas और आधुनिक Bharat ka itihas, मतलब हड़प्पा सभ्यता से लेकर यदि आप चलेंगे तो आज़ादी के समय तक के पूरे क्वेश्चन यदि आप देख लेंगे तो सबसे ज़्यादा वेटेज history जो GK है उसमें आपका itihas का आता है। और हम आपके लिए itihas की सीरीज चालू कर रहे हैं, history की सीरीज चालू कर रहे हैं, जिसमें हम एक हज़ार मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन itihas के छांट के आपको लेके आ रहे हैं। ये सभी क्वेश्चन आप जिस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये क्वेश्चन तो आपको हर एग्जाम में आने वाले हैं, तो इनको आप अच्छे से कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, पूरे एक हज़ार क्वेश्चन अच्छे से याद कर लीजिएगा। दस पार्ट में ये पूरे एक हज़ार क्वेश्चन मैं आपको करा दूंगा, ठीक है। सौ सौ क्वेश्चनों के दस पार्ट रहेंगे, एक हज़ार क्वेश्चन दस वीडियोस में आपके कवर हो जाएंगे। करते हैं हम इस वीडियो को स्टार्ट। पहला प्रश्न देखिए क्या पूछा गया है। हमारी इस मेहनत के लिए सबसे पहले आप लाइक भी कर दीजिएगा, और अगला पार्ट चाहिए तो कम से कम एक हज़ार लाइक का टारगेट है, एक हज़ार लाइक हो जाएंगे तो अगला पार्ट तुरंत आ जाएगा। पहला प्रश्न है कि अकबरनामा किसके द्वारा लिखा गया? अकबरनामा, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से किसके द्वारा अकबरनामा लिखा गया? राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं Abul Fazl, option number C, Akbarnama Abul Fazl के द्वारा लिखा गया, ऑप्शन नंबर सी। कौन फ्रंटियर गांधी के नाम से प्रसिद्ध है? फ्रंटियर गांधी या सीमांत गांधी? ये एक हज़ार क्वेश्चन वही रहेंगे जो बार बार एग्जाम में आते हैं, तो कुछ याद करो चाहे ना करो, ये पूरे याद होना चाहिए, ठीक है। तो फ्रंटियर गांधी या सीमांत गांधी खान अब्दुल गफ्फार खान को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। किस वर्ष सरोजिनी नायडू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता की? सरोजिनी नायडू जी ने किस वर्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उन्नीस सौ पच्चीस वो सन था जब सरोजिनी नायडू ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की। महात्मा गांधी जी के द्वारा दीन बंधु की उपाधि किसको दी गई थी? दीन बंधु की उपाधि महात्मा गांधी जी ने किसको दी थी? तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा सी एफ एंड्रयूज को महात्मा गांधी जी ने दीन बंधु की उपाधि दी थी। Option number A C F Andrews को महात्मा गांधी जी ने दीन बंधु की उपाधि दी थी। महमूद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? महमूद गजनी ने भारत पर कितनी बार आक्रमण किया? राइट आंसर हो जाएगा सत्रह बार आक्रमण किया था महमूद गजनी ने भारत पर। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। भारत और पाकिस्तान के अंतिम भारतीय वायसराय कौन थे? भारत और पाकिस्तान के आखिरी संयुक्त वायसराय जो भारत के भी थे और पाकिस्तान के भी थे, Lord Mountbatten, option number D, Lord Mountbatten यहां पर राइट आंसर है प्रश्न के लिए, लॉर्ड माउंटबेटन।
अंतिम मौर्य शासक कौन था? आखिरी मौर्य शासक, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं कौन था? आखिरी मौर्य शासक था आपका Brihadatta, option number A Brihadatta यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। आखिरी मौर्य शासक था बृहदत्त। गुरु नानक जी की जन्मस्थली को पहले किस नाम से जाना जाता था? तो गुरु नानक जी की जन्मस्थली पहले जानी जाती थी राय भोई दी तलवंडी के नाम से। ऑप्शन नंबर ए तलवंडी या राय भोई दी तलवंडी, ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर है। वंदे मातरम पहली बार किस राजनीतिक अवसर पर गाया गया था? तो वंदे मातरम सबसे पहले गाया गया था भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन अठारह सौ छियानवे में। वंदे मातरम की बात हो रही है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन अठारह सौ छियानवे। पुस्तक हुमायूं नामा किसने लिखी थी? इनमें से किसके द्वारा हुमायूं नामा लिखी गई थी? तो पुस्तक हुमायूं नामा की जो लेखक है वो है आपकी गुलबदन बेगम। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका बी गुलबदन बेगम राइट आंसर हो जाएगा प्रश्न के लिए। पिकलीहल और उटनूर किस काल के महत्वपूर्ण स्थल हैं? तो पिकलीहल और उटनूर ये दोनों नवपाषाण कालीय महत्वपूर्ण स्थल हैं। ऑप्शन नंबर बी नवपाषाण कालीय बहुत महत्वपूर्ण स्थल हैं पिकलीहल और उटनूर। किस वंश का शासन दक्षिण भारत में था? इनमें से कौन सा वंश दक्षिण भारत में शासन करता था? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं याद रखना, चोल साम्राज्य या चोल वंश। दक्षिण भारत में चोल साम्राज्य का शासन था, ऑप्शन नंबर ए। शेरशाह सूरी का मकबरा कहां पर स्थित है? शेरशाह सूरी का मकबरा, तो शेरशाह सूरी का जो मकबरा है ये सासाराम बिहार में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए सासाराम बिहार में शेरशाह सूरी का मकबरा स्थित है। कौन सा हिंदू कौन सा मंदिर चोल साम्राज्य का एक उदाहरण है? कौन सा मंदिर चोल साम्राज्य का उदाहरण है? तो यहां पर आपको जो मंदिर दिए गए हैं इनमें से ऐरावतेश्वर का मंदिर ये चोल साम्राज्य का उदाहरण है। ऑप्शन नंबर डी ऐरावतेश्वर का मंदिर चोल साम्राज्य का उदाहरण है। सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते जो शब्द है ये मुंडकोपनिषद से या मुंडक उपनिषद से लिया गया है। ऑप्शन नंबर बी मुंडक उपनिषद या मुंडकोपनिषद राइट आंसर हो जाएगा। पाल राजवंश का संस्थापक इनमें से कौन था? पाल राजवंश का संस्थापक, तो पाल राजवंश का जो संस्थापक था वो था आपका Gopal. Option number C Gopal Pal राजवंश का संस्थापक था। ऑप्शन नंबर सी यहां पर गोपाल प्रश्न के लिए राइट आंसर है। मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? मुस्लिम लीग की स्थापना इनमें से कब की गई थी? तो मुस्लिम लीग की जो स्थापना की गई थी वो की गई थी आपकी 1906 में। ऑप्शन नंबर बी 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी, राइट आंसर हो जाएगा।
इब्राहिम लोधी दिल्ली का सुल्तान कब बना था? इब्राहिम लोधी दिल्ली का सुल्तान कब बना था? तो इब्राहिम लोधी दिल्ली का सुल्तान बना था 1517 में, ऑप्शन नंबर ए 1517 में इब्राहिम लोधी दिल्ली का सुल्तान बना था। गुरु पर्व किस महीने मनाया जाता है? सिखों का प्रसिद्ध गुरु पर्व किस वर्ग किस वर्ष मनाया जाता है, किस महीने मनाया जाता है, माफ कीजिए। तो गुरु पर्व मनाया जाता है आपका कार्तिक के महीने में, ऑप्शन नंबर सी कार्तिक मास में गुरु पर्व को मनाया जाता है। यहां पर आपका option number C right answer हो जाएगा, कार्तिक मास या कार्तिक महीना। किस वर्ष में भारत ब्रिटिश राज के सीधे नियंत्रण में आ गया था? तो भारत ब्रिटिशों का गुलाम हो गया था। पहले ईस्ट इंडिया कंपनी का कब्जा था, उसके बाद सीधे ब्रिटिश हाथ में चले गए थे अठारह सौ अंठावन में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के एक साल बाद। किस राज्य में फोडोंग बौद्ध मठ स्थित है? प्रसिद्ध फोडोंग बौद्ध मठ, यहां पर आपको जो राज्य दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा सिक्किम राज्य में फोडोंग बौद्ध मठ स्थित है। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका डी सिक्किम राज्य राइट आंसर है प्रश्न के लिए। किस वर्ड किस वर्ष लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन का आदेश दिया था? बंगाल विभाजन का आदेश दिया था तो 1905 में लॉर्ड कर्जन ने बंगाल विभाजन का आदेश दे दिया था। ऑप्शन नंबर ए 1905 में बंगाल विभाजन का आदेश दे दिया था। भारत में राष्ट्रपिता के रूप में किसे जाना जाता है? तो भारत में राष्ट्रपिता के रूप में मोहनदास करमचंद्र गांधी जी को जाना जाता है। Option number A Mohandas Karamchand Gandhi right answer है। भारत के किस भाग में जैन धर्म के दिलवाड़ा मंदिर स्थित हैं? जैन धर्म के दिलवाड़ा मंदिर, तो जैन धर्म के दिलवाड़ा मंदिर आपके माउंट आबू में स्थित हैं। Option number A Mount Abu में जैन धर्म के दिलवाड़ा मंदिर स्थित हैं। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाए। इलाहाबाद की संधि पर कब हस्ताक्षर हुए थे? इलाहाबाद की संधि पर, तो इलाहाबाद की जो संधि हुई थी उस पर हस्ताक्षर हुए थे सत्रह सौ पैंसठ में। ऑप्शन नंबर सी सत्रह सौ पैंसठ। वायसराय की कार्यकारी परिसर में सम्मिलित होने वाला प्रथम भारतीय कौन था? तो वायसराय की कार्यकारी परिसर की समिति में सम्मिलित होने वाला सबसे पहला भारतीय था Satyendra Prasad Sinha ji. Option number D Satyendra Prasad Sinha ji right answer हो जाएगा। बौद्ध धर्म की पवित्र पुस्तक कौन सी है? बौद्ध धर्म की पवित्र पुस्तक, तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं याद रखिएगा, त्रिपिटक बौद्ध धर्म की पवित्र पुस्तक है। ऑप्शन नंबर ए त्रिपिटक बौद्ध धर्म की पवित्र पुस्तक है। हड़प्पा सभ्यता की खोज सर्वप्रथम किस वर्ष में हुई थी? हड़प्पा सभ्यता की खोज सबसे पहले किस वर्ष में हुई थी? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं 1921 में हड़प्पा सभ्यता की खोज सबसे पहले हुई थी 1921। ऑप्शन नंबर सी 1921 यहां पर राइट आंसर है।
दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध कब लड़ा गया था? दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध कब लड़ा गया था? तो दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध 1780 से सत्रह सौ चौरासी के बीच में लड़ा गया था। ऑप्शन नंबर ए 1780 से सत्रह सौ चौरासी के बीच में दूसरा एंग्लो मैसूर युद्ध लड़ा गया था। टीपू सुल्तान के राज्य में मैसूर की राजधानी क्या थी? टीपू सुल्तान के राज्य में मैसूर की राजधानी, तो टीपू सुल्तान के राज्य में मैसूर की राजधानी थी आपकी Srirangapatnam. Option number D Srirangapatnam Tipu Sultan के राज्य में मैसूर की राजधानी थी। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा का नारा किसने दिया था? तो दिल्ली चलो और तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा, ये जो नारा है ये आपका दिया गया था सुभाष चंद्र बोस जी के द्वारा। Option number A Subhash Chandra Bose ji के द्वारा ये नारा दिया गया था। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा। कौन सी जगह मुगल सम्राट हुमायूं का पुस्तकालय है? तो मुगल सम्राट हुमायूं का जो पुस्तकालय है, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं, नई दिल्ली में है। ऑप्शन नंबर ए नई दिल्ली में मुगल सम्राट हुमायूं का पुस्तकालय है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर है। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल सिंधु नदी के तट पर स्थित नहीं है? सिंधु नदी के किनारे स्थित नहीं है। तो यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से रोपड़ ये सिंधु नदी के किनारे स्थित नहीं है। बाकी आपका कोट डीजी, मोहनजोदाड़ो और चन्हूदड़ो ये तीनों सिंधु नदी के किनारे हैं। रोपड़ सिंधु नदी के किनारे नहीं है। किसने वर्धा योजना या बुनियादी शिक्षा को प्रस्तावित किया? तो वर्धा योजना या बुनियादी शिक्षा को प्रस्तावित किया था महात्मा गांधी जी ने। Option number A Mahatma Gandhi ji ने वर्धा योजना या बुनियादी शिक्षा को प्रस्तावित किया, राइट आंसर है। किस पुस्तक का अनुवाद रज्मनामा युद्ध की पुस्तक के रूप में किया गया था? तो रज्मनामा या युद्ध की पुस्तक के रूप में यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं महाभारत का अनुवाद किया गया था। ऑप्शन नंबर ए महाभारत का अनुवाद किया गया था, राइट आंसर हो जाएगा। किस आंदोलन की शुरुआत महात्मा गांधी जी के द्वारा 1930 में की गई थी? 1930 में कौन सा आंदोलन शुरू हुआ था? 1930 में आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन स्टार्ट हुआ था। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका बी, सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में स्टार्ट हुआ था, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। भारत सरकार ने ऑपरेशन पोलो कोडनेम के तहत किसे अपने अधिकार में लिया था? तो भारत सरकार ने ऑपरेशन पोलो कोडनेम के तहत हैदराबाद को अपने अधिकार में लिया था। Option number B Hyderabad right answer है, को अपने अधिकार में लिया था। प्राचीन भारत के राजाओं की प्रशंसा में रचित शिलालेखों को किस रूप में जाना जाता है? तो प्राचीन राजाओं के लिए प्रशंसा के लिए पत्थरों पर लेख लिखवाए जाते थे, शिलालेख लिखवाए जाते थे और उनको प्रशस्तियां कहा जाता था, प्रशस्तियों के रूप में जाना जाता था। ऑप्शन नंबर डी प्रशस्तियों के रूप में जाना जाता था। महात्मा गांधी और मोहम्मद अली जिन्ना दोनों के गुरु कौन थे? तो महात्मा गांधी जी।
और मोहम्मद अली जिन्ना, इन दोनों के गुरु थे Gopal Krishna Gokhale ji. Option number C Gopal Krishna Gokhale ji right answer है। भारत के प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग का नेतृत्व किसने किया? तो भारत का जो सबसे पहला पिछड़ा वर्ग आयोग जो बना था उसका जो नेतृत्व किया गया था वो किया गया था आपका, यहां पर राइट आंसर हो जाएगा काका कालेलकर के द्वारा। Option number C Kaka Kalelkar ji right answer है प्रश्न के लिए। रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? तो रामकृष्ण मिशन इसके संस्थापक थे आपके Swami Vivekananda ji. Option number C Swami Vivekananda ji Ramakrishna Mission के संस्थापक थे, राइट आंसर। बाबर ने वर्ष 1528 में चंदेरी में किसे पराजित किया? तो बाबर ने 1528 में चंदेरी में मेदिनी राय को हराया था। Option number B Medini Rai right answer हो जाएगा। कौन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापकों में से एक था? कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापकों में से एक, यहां पर आपको जो नाम दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा Ram Manohar Lohia. Option number A Ram Manohar Lohia right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। कौन अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह में इलाहाबाद के एक प्रमुख नेता थे? तो इलाहाबाद में इसका नाम है प्रयागराज, मौलवी लियाकत अली ने अठारह सौ सत्तावन की विद्रोह के खिलाफ जो है आंदोलन में सबसे अग्रणी नेता के रूप में काम किया मौलवी लियाकत अली। कुल कितने वेदांग हैं? वेदांगों की संख्या कितनी है? तो कुल आपके छह वेदांग हैं, वेदांगों की संख्या है छह। ऑप्शन नंबर बी यहां पर छह राइट आंसर है। किस वर्ष पानीपत के युद्ध में बाबर ने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोधी को हराया? तो पानीपत के युद्ध में बाबर ने दिल्ली के सुल्तान इब्राहिम लोधी को 1526 में हराया था। ऑप्शन नंबर ए 1526 में हराया था, राइट आंसर हो जाएगा। पुष्यमित्र शुंग द्वारा मारे जाने वाला अंतिम मौर्य शासक बताइए। तो पुष्यमित्र शुंग के द्वारा मारे जाने वाला आखिरी जो मौर्य शासक था वो था आपका Brihadatta. Option number A Brihadatta यहां पर राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए। सर थॉमस रो किस मुगल सम्राट के दरबार में आए थे? तो सर थॉमस रो ये आए थे जहांगीर के दरबार में। ऑप्शन नंबर डी जहांगीर के दरबार में आए थे सर थॉमस रो। हम्पी के खंडहर किस वर्तमान भारतीय राज्य में स्थित हैं? तो हम्पी के खंडहर आपके कर्नाटक राज्य में स्थित हैं। ऑप्शन नंबर डी कर्नाटक राज्य में हम्पी के खंडहर स्थित हैं। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन नंद वंश का अंतिम शासक था? नंद वंश का आखिरी अंतिम शासक, यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं धनानंद नंद वंश का आखिरी शासक था। ऑप्शन नंबर यहां पर डी प्रश्न के लिए आपका बिल्कुल सही आंसर है धनानंद। अगला क्वेश्चन पूछा गया आपसे, हर्यक वंश का शासक अजात शत्रु किसका पुत्र था? अजात शत्रु किसका पुत्र था? तो याद रखिएगा अजात शत्रु बिंबिसार का पुत्र था। ऑप्शन नंबर सी बिंबिसार का पुत्र था अजात शत्रु।
किसे पहले द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में जाना जाता था? तो द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में लोधी गार्डन्स को जाना जाता था। Option number C Lodhi gardens को द लेडी विलिंगटन पार्क के रूप में जाना जाता था। हेनसांग ने किसके शासनकाल में भारत का दौरा किया? तो हेनसांग भारत आया था हर्ष के शासनकाल में। ऑप्शन नंबर डी हर्ष के शासनकाल में हेनसांग भारत आया था। गुप्त वंश के अंतिम स्वीकृत सम्राट कौन थे? गुप्त वंश के अंतिम स्वीकृत सम्राट कौन थे? यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा Vishnugupta. Option number D Vishnugupta जो थे ये गुप्त वंश के अंतिम स्वीकृत सम्राट थे। Option number D. हर्यक वंश से मगध के पहले शासक बताइए। हर्यक वंश से मगध के सबसे पहले शासक थे आपके Bimbisara. Option number A Bimbisara सबसे पहले शासक थे हर्यक वंश से, जिन्होंने मगध पर शासन किया। गुजरात में कौन सी झील वस्तुतः एक कृत्रिम जलाशय है जो मौर्यों के शासनकाल के दौरान बनाया गया? तो मौर्यों ने एक झील बनाई थी जिसका नाम था आपका सुदर्शन झील। ये कृत्रिम जलाशय है। ऑप्शन नंबर डी कृत्रिम जलाशय। हर्षचरित्र कन्नौज की किसके द्वारा रचित है? हर्षचरित्र, तो हर्षचरित्र जो रचित है ये आपका बाणभट्ट के द्वारा रचित है। ऑप्शन नंबर ए याद रखना, हर्षचरित्र को बाणभट्ट ने रच, रचना की है। ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर। चौथी शताब्दी ईसा पूर्व मगध की राजधानी क्या थी? चौथी शताब्दी ईसा पूर्व मगध की राजधानी, तो याद रखिएगा मगध की जो राजधानी थी वो थी आपकी Pataliputra. Option number B Pataliputra Magadh की राजधानी थी, राइट आंसर है। कहां का गोल गुम्बद या गोल गुम्बज आदिल शाह, मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है? तो गोल गुम्बज स्थित है आपका कहां पर? बीजापुर में। ऑप्शन नंबर सी बीजापुर का गोल गुम्बज आदिल शाह का मकबरा है। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है, बीजापुर का गोल गुम्बज। भारत में वैदिक सभ्यता किस नदी के किनारे विकसित हुई थी? भारत में वैदिक सभ्यता इनमें से किस नदी के किनारे विकसित हुई थी? राइट आंसर है सरस्वती नदी के किनारे वैदिक सभ्यता विकसित हुई थी। ऑप्शन नंबर सी सरस्वती नदी के किनारे वैदिक सभ्यता विकसित हुई थी। मगध की राजधानी को कहां स्थानांतरित कर दिया गया था? मगध की राजधानी को, तो मगध की राजधानी को पाटलिपुत्र स्थानांतरित किया गया था। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका बी, पाटलिपुत्र स्थानांतरित किया गया था मगध की राजधानी को। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। 1923 का झंडा सत्याग्रह किस शहर में आयोजित किया गया? 1923 का झंडा सत्याग्रह किस शहर में आयोजित किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा नागपुर में आयोजित किया गया। ऑप्शन नंबर बी नागपुर में आयोजित किया गया था झंडा सत्याग्रह। Option number B.
बिहार में किसे विश्व धरोहर स्थल के रूप में जुलाई 2016 में यूनेस्को द्वारा चिन्हित किया गया? तो बिहार में यूनेस्को धरोहर के द्वारा जुलाई 2016 में नालंदा महाविहार को चिन्हित किया गया था। ऑप्शन नंबर बी नालंदा महाविहार यहां पर राइट आंसर है। अलाई दरवाजे का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? अलाई दरवाजे का निर्माण किसके द्वारा कराया गया? तो याद रखिएगा अलाई दरवाजे का निर्माण अलाउद्दीन खिलजी ने करवाया था। ऑप्शन नंबर सी अलाउद्दीन खिलजी ने अलाई दरवाजे का निर्माण करवाया था। ऑप्शन नंबर सी। किसने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में अपनी नाइटहुड की उपाधि अस्वीकार कर दी थी? नाइटहुड की उपाधि अस्वीकार कर दी थी। तो याद रखिएगा रविंद्रनाथ टैगोर ने जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में अपनी नाइटहुड की उपाधि अस्वीकार कर दी थी। Option number D right answer है। सुप्रसिद्ध विक्टोरिया टर्मिनल स्टेशन वर्तमान में जिसको छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनल कहा जाता है, मुंबई में कब बनाया गया था? तो विक्टोरिया टर्मिनल या सीएसटी जिसको शॉर्ट फॉर्म में कहा जाता है, ये बनाया गया था आपका 1878 से 1888 के बीच। ऑप्शन नंबर बी 1878 से 1888 के बीच बनाया गया था। सुचेता कृपलानी किस राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री थी? तो सुचेता कृपलानी जी सबसे पहली मुख्यमंत्री थी उत्तर प्रदेश राज्य की। ऑप्शन नंबर डी उत्तर प्रदेश राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी। किस स्तंभ शिलालेख में समुद्रगुप्त की उपलब्धियां अभिलिखित की गई हैं? समुद्रगुप्त की उपलब्धियां, समुद्रगुप्त की उपलब्धियां हैं आपकी इलाहाबाद स्तंभ में। ऑप्शन नंबर ए इलाहाबाद स्तंभ में समुद्रगुप्त की उपलब्धियां अभिलिखित की गई हैं। ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा मुगल शासकों का गलत अनुक्रम है? सही अनुक्रम नहीं दिया गया है। तो देखो बाबर के बाद हुमायूं, हुमायूं के बाद अकबर सही दिया गया है। तो जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब है। अकबर के बाद जहांगीर, शाहजहां, अकबर के बाद शाहजहां और जहांगीर। ऑप्शन नंबर डी गलत दिया गया। पहले जहांगीर था फिर शाहजहां था। अकबर के बाद पहले जहांगीर था फिर शाहजहां था। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। जहांगीर पहले था, शाहजहां बाद में। गवर्नर जनरल कौन सा, गवर्नर जनरल कौन था जब सती प्रथा अवैध और दंडनीय घोषित की गई? उस समय गवर्नर जनरल थे आपके Lord William Bentinck. Option number A उस समय गवर्नर जनरल थे। ऑप्शन नंबर यहां पर ए राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड विलियम बेंटिंक। भारत छोड़ो आंदोलन किस स्थान पर आरंभ किया गया था? तो भारत छोड़ो आंदोलन अगस्त क्रांति मैदान पर आरंभ किया गया था। ऑप्शन नंबर बी अगस्त क्रांति मैदान पर। महाबलीपुरम में पंच रथों का निर्माण किस राजवंश ने कराया? तो महाबलीपुरम में पंच रथों का निर्माण पल्लव राजवंश ने कराया। ऑप्शन नंबर सी पल्लव राजवंश ने।
गदर पार्टी, गदर पार्टी का गठन किस वर्ष हुआ था? तो गदर पार्टी का गठन 1913 में हुआ था। ऑप्शन नंबर डी 1913 में गदर पार्टी का गठन हुआ था। किस वर्ष कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी सीएसपी की स्थापना की गई थी? तो कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी सीएसपी की स्थापना 1934 में की गई थी। ऑप्शन नंबर सी 1934 में सीएसपी की स्थापना की गई थी। किस शहर में झांसी की रानी का समाधि स्थल स्थित है? झांसी की रानी का समाधि स्थल किस शहर में स्थित है? तो ये आपका स्थित है ग्वालियर में। ऑप्शन नंबर बी ग्वालियर में झांसी की रानी का समाधि स्थल स्थित है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर ग्वालियर राइट आंसर है। किसने 1925 में काकोरी रेल लूट का षड्यंत्र रचा था? 1925 में काकोरी रेल लूट का षड्यंत्र रचा था राम प्रसाद बिस्मिल और अशफाक उल्ला खान ने। Option number C Ram Prasad Bismil और अशफाक उल्ला खां, यहां पर option number C right answer हो जाएगा प्रश्न के लिए। मेहरुन्निसा जिसे नूर जहां के नाम से जाना जाता था, ये किसकी पत्नी थी? मेहरुन्निसा जिसे नूर जहां के नाम से जाना जाता था, यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा इसके लिए? तो नूर जहां के नाम से जो मेहरुन्निसा को जाना जाता था, ये आपकी जहांगीर की पत्नी थी। ऑप्शन नंबर सी जहांगीर की पत्नी थी, राइट आंसर हो जाएगा इस प्रश्न। एक क्वेश्चन छूट गया। विक्रम विक्रम संवत कब आरंभ हुआ था? विक्रम संवत कब आरंभ हुआ था? तो विक्रम संवत आपका ईसा पूर्व संतावन में आरंभ हुआ था। ऑप्शन नंबर यहां पर आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, ईसा पूर्व संतावन फिफ्टी सेवन में आरंभ हुआ था Vikram Samvat. Option number B right answer. किस नेता ने हमें सीआर सूत्र दिया? सीआर सूत्र इनमें से किस नेता ने दिया हमें? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो सीआर सूत्र दिया था, आपका राइट आंसर हो जाएगा सी राजगोपालाचारी जी ने। Option number A C Rajagopalachari ji ने सीआर सूत्र दिया था, ऑप्शन नंबर ए। कौन सा स्मारक कुतुब परिसर का भाग नहीं है? कुतुब परिसर का भाग नहीं है। तो कुतुब परिसर में कुतुब मीनार है, अलाई दरवाजा है, कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद है। बुलंद दरवाजा नहीं है, ऑप्शन नंबर डी बुलंद दरवाजा नहीं है। ऑप्शन नंबर आपका यहां पर डी राइट आंसर हो जाएगा, बुलंद दरवाजा। अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। कौन सा कथन कांग्रेस के कराची सत्र 1931 के संदर्भ में सही है? कराची सत्र 1931 में गांधी इरविन संधि की पुष्टि हुई थी, याद रखिएगा। किसकी पुष्टि हुई थी? गांधी इरविन संधि की पुष्टि हुई थी। Option number A Gandhi Irwin संधि की पुष्टि हुई थी। कौन सा युग्म मराठों की कराधान प्रणाली से संबंधित है? मराठों की कराधान प्रणाली से। यहां पर आपको जो ऑप्शन दिए गए हैं चौथ और सरदेशमुखी, ऑप्शन नंबर बी चौथ और सरदेशमुखी। चौसा का युद्ध हुमायूं और किसके बीच लड़ा गया? तो चौसा का युद्ध हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच लड़ा गया। ऑप्शन नंबर बी हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच में चौसा का युद्ध लड़ा गया। किस अधिनियम द्वारा भारत में सत्ता ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से ब्रिटिश क्राउन में स्थानांतरित हो गई? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास पहले भारत की भागदौड़ थी, उसके बाद हम अंग्रेजों के सीधे गुलाम हो गए। भारत सरकार अधिनियम अठारह सौ अंठावन के तहत, ऑप्शन नंबर सी।
हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना किस वर्ष हुई? तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन की स्थापना 1928 में हुई थी। ऑप्शन नंबर ए 1928 राइट आंसर हो जाएगा। तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान बंगाल के गवर्नर जनरल कौन थे? तीसरे आंग्ल मैसूर युद्ध के दौरान बंगाल के गवर्नर जनरल थे आपके कॉर्नवालिस। ऑप्शन नंबर यहां पर डी कॉर्नवालिस बंगाल के गवर्नर जनरल थे। शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्रिपरिषद को किस नाम से जाना जाता था? तो शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्रिपरिषद को अष्टप्रधान कहा जाता था। ऑप्शन नंबर डी अष्टप्रधान यहां पर राइट आंसर है। वेदांगों के संदर्भ में कौन सा शब्द अनुष्ठान को दर्शाता है? तो वेदांगों के संबंध में अनुष्ठान कल्प जो शब्द है ये अनुष्ठान को दर्शाता है। कल्प, ऑप्शन नंबर सी कल्प जो शब्द है ये अनुष्ठान को दर्शाता है। धर्मराज रथ स्मारक कहाँ स्थित है? धर्मराज रथ स्मारक कहाँ पर स्थित है? तो धर्मराज रथ स्मारक ये महाबलीपुरम में स्थित है। ऑप्शन नंबर यहां पर डी महाबलीपुरम राइट आंसर हो जाएगा। सितंबर 1920 के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन का आयोजन कहाँ किया गया था? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन 1920 कलकत्ता में इसका आयोजन किया गया था, जिसको अब कोलकाता कहा जाता है। ऑप्शन नंबर डी कलकत्ता या कोलकाता राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन आंध्र केसरी के नाम से फेमस है? आंध्र केसरी, आंध्र केसरी इनमें से किसे कहा जाता था? तो आंध्र केसरी कहा जाता था टी प्रकाशम को। Option number D T Prakasam को आंध्र केसरी कहा जाता था। तीसरा गोलमेज सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो तीसरा गोलमेज सम्मेलन 1932 में आयोजन किया गया था। ऑप्शन नंबर सी 1932 में आयोजित किया गया था। खानुआ या खानवा की लड़ाई किस वर्ष हुई? तो खानुआ या खानवा की जो लड़ाई हुई थी वो हुई थी आपकी 1527 में। ऑप्शन नंबर ए 1527 राइट आंसर है। जैन दर्शन के अनुसार जीना या जीन शब्द का अर्थ क्या है? तो जिन या जीना शब्द का अर्थ होता है विजेता। ऑप्शन नंबर सी विजेता यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। किस राज्य में अशोक की जौगढ़ शिला राजाज्ञा रॉक एडिक्ट स्थित है? तो अशोक की जौगढ़ शिला राजाज्ञा ये आपका शिलालेख भी बोल सकते हैं, ये आपका है उड़ीसा राज्य में। अशोक का शिलालेख है उड़ीसा राज्य में जौगढ़ वाला। स्वराज पार्टी की स्थापना किसने की? तो स्वराज पार्टी की स्थापना मोतीलाल नेहरू और चितरंजन दास ने की। Option number C Motilal Nehru और चितरंजन दास। कौन सा विद्वान आर्यों के तिब्बत ग्रह सिद्धांत से जो है संबंधित है? आर्यों के तिब्बत ग्रह सिद्धांत से यहां पर आपको जो विद्वान दिए गए हैं राइट आंसर हो जाएगा Dayanand Saraswati. Option number D Dayanand Saraswati. Fatehabad जिले के नाम किसने अप, किसने अपने बेटे फतेह खान के नाम पर रखा? तो फतेहाबाद जिले का नाम फिरोज शाह तुगलक ने अपने बेटे के नाम पर रखा। बेटे का नाम था फतेह खान, तो फिरोज शाह तुगलक ने शहर का नाम रख दिया फतेहाबाद।
पुर्तगालियों ने गोवा को किस वर्ष अधिकृत किया? तो पुर्तगालियों ने गोवा को 1510 ईस्वी में अधिकृत किया। 1510 ईस्वी, ऑप्शन नंबर यहां पर आपका बी राइट आंसर हो जाएगा। लंदन में पहला गोलमेज सम्मेलन किस वर्ष आयोजित किया गया था? तो लंदन में जो सबसे पहला गोलमेज सम्मेलन हुआ था आयोजित, यहाँ पर आपको राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो राइट आंसर है आपका 1930 में सबसे पहला गोलमेज सम्मेलन हुआ था। ऑप्शन नंबर डी, 1930 में सबसे पहला गोलमेज सम्मेलन हुआ था। आईने अकबरी पुस्तक का लेखन किसने किया है, नाम बताइए। तो आईने अकबरी जो पुस्तक है इसका जो लेखन किया गया है, यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर इस प्रश्न के लिए अबुल फजल, ऑप्शन नंबर यहाँ पर D B Abul Fazal right answer हो जाएगा। ये हो गया आपका पार्ट-1। यदि आपको पार्ट 2 चाहिए, ऐसे 1000 क्वेश्चन है, तो कमेंट बॉक्स में पार्ट 2 जरूर लिख दीजिएगा और इस प्रश्न का आंसर दीजिएगा। इस प्रश्न का आंसर हम अगली वीडियो में आपको बताएंगे। समाजवाद का जयप्रकाश नारायण संग्रहालय कहाँ स्थित है, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। हम मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। 1000 लाइक का टारगेट है, लाइक जरूर कर देना। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों देख रहे हैं क्वेश्चन कितने अच्छे हैं, ये आपके एग्जाम में पिछले कई सालों से पूछे जा रहे हैं। जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, हमने आपके लिए 10,000 GK जीएस के mcq question answer बनाए हैं। 10,000 GK जीएस के question answer जो mcq के फॉर्मेट में 4 ऑप्शन में, जो कि आप जो एग्जाम तैयारी कर रहे हो उसमें आ सकते हैं, 100% चांसेस है आने के। और वो question answer पीडीएफ है और पीडीएफ सबको व्हाट्सएप पर मिल जाएगी। आप में से जिसको भी चाहिए व्हाट्सएप पर पीडीएफ मिल जाएगी। पीडीएफ जो है आपकी वो 300 रुपए की है, लेकिन अभी एग्जाम चल रहा है तो केवल 99 रुपए में जो भी सक्षम है, जो भी ले सकता है वो ले ले, बाकी यूट्यूब से पढ़ो, बाकी जो जिसको लेना हो 99 रुपए में आपको 10,000 GK जीएस के क्वेश्चन मिल रहे हैं जो कि आपके एग्जाम में फंस सकते हैं। तो इनको पीडीएफ को लेने के लिए नीचे दिए गए नंबर पर व्हाट्सअप कर लेना। नंबर आपको पूरे वीडियो पर शो होगा, जब भी आप वीडियो छोड़ो उसके बाद आप कॉल कर लेना या स्क्रीनशॉट लेके रख लेना, ठीक है।